Hello student, E A D online classes में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करते हैं। तो चलिए भैया हाथ साफ करते हैं पहले, और हाथ साफ करने का अपना प्रॉपर भी ये है, अपना ऐसे साफ करें हाथों को, साफ स्वच्छ रखें। साबुन बहुत अच्छा है, साबुन से आप हाथ को अच्छे से साफ करिए, धुलें। चलिए तो स्टूडेंट क्लास स्टार्ट करते हैं और ऑलरेडी हम लोग दो चैप्टर को फिनिश कर चुके हैं। कुछ बच्चों को इतना आ, समझा चुका हूँ लेकिन फिर भी सुनने को तैयार नहीं है। यूट्यूब पे जाके कमेंट करते हैं कि सर आप ना दो क्लास डे ले लीजिए, तीन लीजिए। डियर स्टूडेंट, मेरा ये मानना है कि जब आपको कोई डेडलाइन दे दी जाती है, आपको कहा गया है कि जल्दी आपके कोर्स को ख़त्म करेंगे, तो फिर प्लीज़ उस डेडलाइन का वेट करेंगे एक समझदार इंसान की तरह, क्योंकि आपको सोचने की आवश्यकता ये है कि यदि आप कहीं पर ऑफलाइन कोचिंग में भी जाना शुरू करते हैं तो एक ही दिन में वहाँ पर भी सब चीज़ें नहीं कराई जाती, वहाँ भी धीरे धीरे चीज़ों को कराई जाती है। ठीक है, तो कहीं पर भी आपको एक महीने में पूरा सिलेबस मिलने वाला नहीं है, ये सिर्फ संभव है तो वो सिर्फ मेरे साथ में ही संभव है। चलिए डियर स्टूडेंट, तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं KCL और KVL के न्यूमेरिकल को, KCL और KVL के न्यूमेरिकल सेक्शन को। चलिए स्टूडेंट, सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे एक बेसिक से, न्यूमेरिकल से। आप देखेंगे वो बेसिक न्यूमेरिकल क्या है। तो आज इस सेशन में हमारे सिर्फ KCL और KVL के न्यूमेरिकल हैं, बाकी जो छोटे छोटे आपके चैप्टर है जैसे कि बैटरी हो जाता है, इल्यूमिनेशन हो जाता है, इन सब चीज़ों को भी बहुत जल्दी से मैं फिनिश कर रहा हूँ। तो देखेंगे यहाँ पर आपको एक बैटरी दी गई है पचास वोल्ट की, यहाँ पर आपको प्रतिरोध दिया गया है पाँच ओम, यहाँ पर आपको प्रतिरोध दिया गया है दस ओम और यहाँ पर भी आपको प्रतिरोध दिया गया है दस ओम। और आपको यहाँ पर पूछा है कि करंट I बताइए। इस न्यूमेरिकल में आपको दिया है फाइंड करंट I, यहाँ दिया गया है फाइंड करंट I. अब देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर फाइंड करंट I हम कैसे निकालेंगे। तो जब यहाँ पर हमें करंट चाहिए तो हम क्या करेंगे कि हम अगर यहाँ पर इसके टर्मिनल के क्रॉस तुल्य प्रतिरोध निकाल लें तो I is equal to V upon R equivalent रख के हम लोग आंसर कर सकते हैं। तो देखिए जी, हम तुल्य प्रतिरोध कैसे निकालते हैं। देखिए दस ओम, यहाँ पर देखिए दस ओम और दस ओम पैरेलल में कनेक्ट है, तो आप कहेंगे कि दस और दस जब पैरेलल में हैं तो इन दोनों का तुल्य प्रतिरोध हो जाता है पाँच ओम। तो सवाल कुछ इस प्रकार से बनता हुआ दिखाई देगा आपको कि ये पचास वोल्ट है, यहाँ पर ये पाँच ओम हो जाता है, यहाँ दस और दस, जब दस और दस पैरेलल में जुड़े होते हैं तो देखिए आप सॉल्यूशन करते हैं इस वे में, तो हंड्रेड बाई ट्वेंटी कितना मिला बेटा, पाँच ओम। तो यहाँ पर ये जब जोड़ेंगे कितना होगा, पाँच ओम। क्लियर। यहाँ पर क्या है देखिए आई, तो प्यारे बच्चों I is equal to देखिए पचास बटे पाँच और पाँच कैसे हो गए दस सीरीज में, तो कितना मिला पाँच एम्पियर। आपको यहाँ से आंसर मिल रहा है देखिए पाँच एम्पियर। ये हमारा देखिए क्वेश्चन नंबर वन है। अब देखिए बच्चों दूसरे मेथड पर आएंगे। हमने कहा कि इसको, ये हमारा इसी को लेकर देखिए फर्स्ट मेथड है, इसी में जानते हैं सेकंड मेथड को, इसी में जान लेते हैं सेकंड मेथड क्या होगा। ये हमारा फर्स्ट मेथड है, ये हम लोग जानते हैं। देखिए सेकंड मेथड क्या होगा। तो डियर स्टूडेंट हमने देखिए एक छोटा सा कार्य किया। <clears throat> हमने देखा है कि सेकंड मेथड में जो हमने सीखा है न्यूमेरिकल में, वो देखिए अभी हमने KCL को करते टाइम ये पढ़ा है कि पचास वोल्ट यहाँ पर है पाँच ओम, यहाँ पर विद्यार्थी हो जाता है दस ओम, यहाँ पर विद्यार्थी हो जाता है देखिए दस ओम। तो मैंने आपको सिखाया है कि आप एक काम करिए, ये बनती है एक नोड, इस नोड पे वोल्टेज नहीं है तो कुछ मान लेते हैं, ठीक है, हमने माना है we one. तो विद्यार्थियों जो नियम हमने सीखा है I is equal to, देखिए शुरुआत होती है पचास से और यहाँ पर चलिए एंड होता है we one पर, अपॉन में टोटल ब्रांच का प्रतिरोध होता है देखिए पाँच ओम। तो हमने ये देखा है कि अगर आप तुरंत कहेंगे कि देखिए सर अगर हम यहाँ we one का मान निकाल लें तो हमारे लिए तो काम आसान हो जाएगा, हम आसानी से यहाँ पर करंट निकाल लेंगे। तो अब हमारा उद्देश्य क्या है, we one का मान निकालना। तो मैंने आपको बताया है कि यहाँ पर करंट I one और आई टू अपनी तरफ से जो मर्जी जिस तरफ मर्जी मान लीजिए। कोई विद्यार्थी अगर यहाँ से आई टू ऊपर मानता या I one ऊपर मानता तब भी आंसर सेम आता। तो अब यहाँ पर KCL लगाना है, आप कहेंगे कि I is equal to I one plus में I two, I is equal to I one plus I two, ये करना है हमें। ओके, तो आई आई का मान देखिए क्या रखा, आई का मान ऑलरेडी देखिए हमने यहाँ भी देखा है पचास माइनस we one बटे पाँच बराबर, देखिए I one शुरुआत कहाँ से होता है, we one से, यहाँ पर देखिए क्या है दस प्लस में we one by ten, ठीक है। अब देखिए इधर एल सी एम अगर लेते हैं तो ये हो जाता है पचास minus V one by five, यहाँ पर देखिए टेन, तो ऊपर देखिए V one plus V one, ठीक है जी। अब यहाँ से पाँच से कैंसिल किया, हो गया दो, यहाँ पर जाइए कितना बनता है hundred minus two V one is equal to two V one, ठीक है। तो जब हम यहाँ से सॉल्यूशन कर रहे हैं तो ये हो गया four V one is equal to hundred, V one is equal to twenty five. ये क्या बन रहा है देखिए V one is equal to twenty five. अब जब हमने ये देखा कि we one का मान पच्चीस आया है तो यहाँ रखिए पचास माइनस पच्चीस बटे पाँच, तो पच्चीस बटे पाँच का मतलब भी पाँच एम्पियर ही होता है। तो देखिए हर एक सवाल को यहाँ मैं दो दो तरीकों से लेकर चल रहा हूँ और लेवल ऑफ क्वेश्चन मैं वही लेकर चल रहा हूँ जिस हिसाब से I T I में छोटे छोटे सवाल देखिए संभव हो सकते हैं, ठीक है। तो देखो ये सवाल हम लोगों ने दोनों मेथड से कर लिया है। चलिए बेटा नेक्स्ट आएंगे एक छोटे से क्वेश्चन पर और नेक्स्ट चलते हैं question number two. Quantity of question कराने को मैं आपको एक हज़ार करा दूं, लेकिन आपको एक हज़ार करने की ज़रूरत नहीं है, जितने करा रहा हूं लिमिटेड से सवाल उतने आपने अगर अच्छे से कर लिया तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, फिर आप आसानी से किसी भी तरह के क्वेश्चन का आंसर कर पाएंगे। तो देखिए नेक्स्ट हमारा प्रॉब्लम है कि यहाँ पर हमने हंड्रेड वोल्ट की बैटरी को कनेक्ट किया, यहाँ इस बार कोई रेजिस्टेंस नहीं है, डायरेक्टली एक शॉर्ट पाथ डायरेक्टली ये दिया है, यहाँ आपको दिया है टेन ओम और यहाँ पर हमें फिर दिया है टेन ओम और यहाँ पर स्टूडेंट दिया गया है प्लस और माइनस फिफ्टी वोल्ट। तो देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है in a simple way current I बताइए। यहाँ पर आपको पूछा है कि करंट I बताइए। अब यही है कि इसको आपको सोचना है कि भाई करना क्या है। तो देखिए मैंने आपको कहा है कि नोड पर जहां पर वोल्टेज नहीं होता वहां पर माना जाता है। तो ये जो बैटरी है ना, आप देख पा रहे हैं कि ये हंड्रेड ना डायरेक्ट लगाई गई, जो ये हंड्रेड वोल्ट है ये डायरेक्ट लगाई है, इसके साथ कोई प्रतिरोध नहीं है। जब इसके साथ कोई प्रतिरोध नहीं है तो यहाँ पर डायरेक्टली हमें दिया है सौ वोल्ट, क्लियर। तो हमने ये देखा कि देखिए जी, अगर हम ये करंट और ये करंट निकाल लें, मीन्स I one और आई टू का मान हम लोग निकाल लें तो हमारा काम बन जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ देखा कि I बराबर I one plus I two. तो हम देखेंगे, अपने दिमाग चलाएंगे, हम कहेंगे कि यहाँ हम लोगों को I one और आई टू का मान पता होना आवश्यक है। तो हमने कहा कि देखिए I one का मान आएगा, यहाँ पर वोल्टेज लगाई गई है सौ वोल्ट, तो यहाँ पर करंट होगा ये सौ बटे दस यानी कि दस एम्पियर। यहाँ आई टू का मान, चलिए यहाँ लिख लेते हैं, I one आएगा सौ बटे दस यानी कि दस एम्पियर, और आई टू हमें मिलेगा हंड्रेड माइनस फिफ्टी अपॉन में, देखिए शुरू कहाँ से, सौ से, खत्म क्या प्लस के पचास, तो hundred minus fifty by ten, तो यहाँ आ गया पचास बटे दस कितना, पाँच एम्पियर। तो ये दोनों को ऐड कर दिया बेटा हमने यहाँ, ये कितना दस, ये कितना पाँच, तो हमें मिला है विद्यार्थियों पंद्रह एम्पियर। हमें कितना मिला, पंद्रह एम्पियर, ठीक है, हमें कितना मिल रहा है, पंद्रह एम्पियर। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट छोटा सा एक सवाल पर और चल रहे हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पर। हम लोगों को दिया गया है कि यहाँ दिया है हमें ये ई वन, ये प्रतिरोध लगाया गया है आर वन, यहाँ दिया है are to, और यहाँ पर लगाया गया है माइनस और प्लस ई टू। आपको दिखाया गया है दो चीजें कि ये I one है और ये आई टू है, ये है आर थ्री. आपको यहाँ पूछा गया है कि KVL लिखिए, यहाँ पर आपको दिया गया है कि KVL लिखिए। तो चलिए अब हम समझ लेते हैं कि भाई KVL लिखते कैसे हैं। अभी क्वेश्चंस पर भी आएंगे और सीखिए पहले कि KVL कैसे लिखते हैं। तो देखिए हमने क्या किया है, KVL लिखने के लिए मैंने आपको सिखाया है कि यदि प्लस से बाहर पर करंट चलेगा तो इसको हम नेगेटिव के साथ लिखेंगे, और यदि यहाँ माइनस से बाहर चलेगा तो इसे हम पॉजिटिव के साथ में लिखेंगे। तो हमने जैसे चलिए दो KVL इक्वेशन यहाँ और यहाँ पर देख लेते हैं। तो विद्यार्थियों आपको ये देखना है कि I one और आई टू दोनों के दोनों ही नीचे की तरफ है, तो फिर करंट यहाँ पर जुड़ेगा। तो पहले हमने पहले लूप में देखा तो पॉजिटिव से बाहर गया है, तो पॉजिटिव से बाहर जाने को हम लिखते हैं माइनस में ई वन, फिर देखिए ये I one और आर वन, तो हम क्या लिखेंगे I one और आर वन प्लस, यहाँ पर देखना है करंट कितना है, इसमें करंट कितना है I one और आई टू, तो I one plus I two. तो हमने क्या किया कि I one plus I two और are to ये हो गया देखिए is equal to zero, equation number one. तो विद्यार्थियों ये कितना बनता है वन। क्लियर। अब आपको ये ध्यान देना है कि यदि हम यहाँ पर दूसरी इक्वेशन बनाएंगे तो देखिए बच्चों दूसरी इक्वेशन बनेगी आपकी, यहाँ देखिए नेगेटिव से बाहर, तो नेगेटिव से बाहर का मतलब हो गया पॉजिटिव ए टू, फिर यहाँ चलेंगे आई टू are three, यहाँ पर आई टू are three plus, देखिए फिर से इधर से आई टू और इधर से I one दोनों एक ही दिशा में हैं, तो मैंने आपको सिखाया है यदि एक ही दिशा में होता है तो फिर से R two equal to zero, ये दो बनेगी KVL इक्वेशन। तो कई बार आपके एग्जाम में सिंपल KVL इक्वेशन ही बनाने मात्र को आ सकती है। ठीक है जी, चलिए ये हमारे तीन क्वेश्चन हो गए। आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस पर नहीं जाना, आपको ये समझना है कि चाहे एक ही सवाल समझें, लेकिन प्लीज निवेदन है आप लोग समझें। चलिए नेक्स्ट आते हैं, यहाँ से आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कैसे सॉल्व करते हैं। तो अब हम लोग किसी भी सवाल को, एक सवाल को लेते हैं और इस क्वेश्चन को KVL और KCL दोनों ही तरीकों से हम लोग सॉल्व करते हैं, तब आप लोग बहुत अच्छे से और अच्छे से रिलेट कर पाएंगे KCL और KVL को। और देखिए आपको ये फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि KCL से करें या KVL से, मतलब आपको सीखना है तो सीखना है। चलिए जी फोर्थ नंबर पर आएंगे विद्यार्थियों, यहाँ फोर्थ नंबर पर चलते हैं। तो यहाँ आपको दिया गया है एक करंट सोर्स पाँच एम्पियर, यहाँ आपको दिया है ये पाँच एम्पियर, यहाँ पर आएंगे ये दे दिया आपको पाँच ओम, यहाँ समझेंगे बात को, यहाँ पर आपको दिया है देखिए दस ओम, ठीक है दस ओम। फिर हम लोग चल रहे हैं देखिए यहाँ यहाँ हम लोगों को दे दिया फिर से दस ओम, और यहाँ पर हमें कनेक्ट किया गया है एक वोल्टेज सोर्स से, ठीक है जी, एक वोल्टेज सोर्स दे दिया यहाँ पर पचास वोल्ट। आपको विद्यार्थियों सिर्फ पूछा गया है, इसमें आपको कहा गया है कि करंट I बताइए। फिर आपको बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एक सोर्स कन्वर्जन, वहां पर लेकर चलने वाला हूं मैं। पहले इसके न्यूमेरिकल देखो, पहले इसको निपटाओ पूरी तरह से। तो यहां हम लोगों को पूछा गया है कि find current I, find current I.
चलिए जी देख लेते हैं करंट I. तो हमने देखा, अपना तरीका सिंपल अपनाना है। हमने देखा है कि देखिए यहाँ एक नोड बनती है और इस नोड पर वोल्टेज नहीं है। जब नोड पर वोल्टेज नहीं है तो फिर कुछ माना जाता है जो बेसिक होता है। आपको यही तो सिखाया है कि <clears throat> फिर माना जाता है, फिर माना जाता है। अब ये देखना है स्टूडेंट कि अगर ये वोल्टेज हम लोग निकाल लें तो हमारी सब समस्या का समाधान हमें मिल जाएगा। कैसे? I is equal to, देखिए शुरुआत कहाँ से हुई है, आप कहेंगे सर देखो we one से देखने को मिला, अपॉन में कितना टेन, यूनिट कितना हो गया एम्पियर, यूनिट कितना बना एम्पियर। तो हमने ये कहा और हमने ये समझा और देखा कि अगर हम सिंपली इस we one का मान निकाल लें तो हमारे सभी जो प्रॉब्लम्स है उनका सॉल्यूशन हमें मिल जाएगा। हमने ये देखना है। तो स्टूडेंट हमने यही काम किया कि देखिए इसमें करंट दिया है और इसमें मानने की आवश्यकता नहीं है। कितना दिया है जी पांच एम्पियर, तो क्यों जबरदस्ती मानेंगे, जब दे दिया है तो क्यों मानेंगे। यहां पर आएंगे, इसमें करंट नहीं है तो फिर मान लीजिए, क्या दिक्कत है, मान लो। जब नहीं है तो मानने में क्या घर से कुछ जाता है, मानो। आपको करना है कि अप्लाई KCL, आपको करना है apply K C L at node one, at node apply करें KCL पर, तो इनकमिंग करंट बराबर आउटगोइंग करंट, तो पांच plus I one is equal to I. ठीक है जी। कुछ बच्चे यहाँ भी करंट लिखने लग जाते हैं, कुछ भी गलती करने लग जाते हैं, तो ऐसे चक्कर में नहीं पड़ना। तो पांच प्लस, देखिए विद्यार्थियों I one कहाँ से चल रहा है, पचास से चल रहा है, तो पचास माइनस कहाँ पर है बेटा we one पर, और बेटा अपॉन में रेजिस्टेंस प्रतिरोध कितना दस बराबर आई का मान मैंने ये रखा हुआ है we one by ten. तो स्टूडेंट अब जरा हमें एक छोटा सा काम करना है, एल सी एम लेना है जी। इधर एल सी एम लिया हमने दस, तो ये हो गया देखिए पचास प्लस में पचास माइनस में we one बराबर we one by ten. तो बेटा ये कैंसिल हो गया आपस में। ये जब कैंसिल हो गया तो आपको देखना है we one इधर भेजा तो टू we one बराबर हंड्रेड और we one बराबर पचास वोल्ट देखने को मिल गया। We one बराबर बेटा हमें पचास वोल्ट मिला। जब we one पचास वोल्ट मिला तो I is equal to पचास बटे दस हमें कितना मिला पाँच एम्पियर। ये हमारा यहाँ पर उत्तर आ गया, ये हमारा यहाँ पर उत्तर आ गया। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट सवाल को आपको ध्यान से देखना है और समझना भी है। तो नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। नेक्स्ट आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव पर, ठीक है।
अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव को ध्यान से देखना है आपको। यहाँ पर प्लस माइनस दिया है दो सौ वोल्ट, ठीक है जी, दो सौ वोल्ट आपको ये दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर आपको दिया है पाँच ओम, ये एक अलग तरीका है देखिए सवाल को देने का। यहाँ पर ये दे दिया आपको दो एम्पियर, ठीक है जी, यहाँ पर आपको दे दिया ये दो एम्पियर, और यहाँ भी आपको दिया है पाँच ओम। फिर देखिए यहाँ दिया है आपको टेन ओम, ठीक है, यहाँ दिया है आपको ये हंड्रेड वोल्ट। क्लियर। ये सवाल दिया है, इस बार थोड़ा सा बदल दिया, इस बार दिया है आपको ये। तो आपको दो चीजें पूछा है कि यहां पर करंट I one और यहां पर करंट I to, ये दो चीजें पूछा है। Find current I one and I two, दो चीजें पूछा है। तो देखिए हमने अपना काम वही करना है। यहाँ नोड है, नोड पर वोल्टेज नहीं है तो मानो, वोल्टेज नहीं है तो मानना होगा। और यहाँ पर KCL अप्लाई करिए कि इनकमिंग करंट बराबर आउटगोइंग करंट, तो I one और आई टू हमारा इनकमिंग है और बाहर जाने वाला बेटा दो है। तो I one की शुरुआत होती है दो सौ से, तो दो सौ माइनस we one बटे पाँच plus I two hundred minus V one बटे में कितना आएगा बेटा रेजिस्टेंस दस बराबर में दो। इसका कोई योगदान नहीं है क्योंकि इस ब्रांच में पूरी में ही करंट कितना बह रहा है दो एम्पियर। चलिए जी, इधर एल सी एम आएगा दस, तो पाँच से कितनी बार कैंसिल होगा दो, तो ये कितना हो गया चार सौ minus two V one plus में हंड्रेड माइनस we one बटे में दो बराबर में दो। तो ये दस यहाँ चला गया, कितना हो गया बीस, दो के साथ एक मिला कितने हो गए थ्री we one, चार सौ और एक कितने हो गए पाँच सौ। सुनते रहो ध्यान से, देखो क्या क्या चीजें हैं। दो से ये तीन हो गया तो तीन को मैंने इधर भेजा, चार सौ पाँच सौ हो गए, ये पाँच सौ इधर दस दूनी बीस हो जाते तो कितने हो जाते दो। थ्री we one बराबर चार सौ अस्सी, तो we one बराबर चार सौ अस्सी बटे तीन, ये मिला हमें एक सौ साठ वोल्ट, ये मिल रहा है हमें एक सौ साठ वोल्ट।
ठीक है, कितना आ गया वन सिक्सटी। अब देखो I one is equal to, देखिए शुरुआत कहाँ से है दो सौ, एंड कहाँ पर था माइनस we one, भाई पॉजिटिव एंड होता है तो माइनस करते हैं बेटा, अपॉन में पाँच, तो दो सौ माइनस we one कितना प्यारे बच्चों एक सौ साठ बटे पाँच, चालीस बटे पाँच यानी कि eight ampere. I two is equal to चला कहाँ से हंड्रेड से, खत्म कहाँ पर माइनस we one बटे पाँच, तो हंड्रेड माइनस एक सौ साठ बटे पाँच minus sixty by five minus के ट्वेंटी वन टू यानी कि माइनस के बारह एम्पियर। ये दो उत्तर हमें मिल गए। ठीक है जी, कर सकते हैं, इतना मुश्किल नहीं है, मुश्किल मत बनाना इन चीज़ों को, मुश्किल नहीं है। चलिए नेक्स्ट आते हैं स्टूडेंट। बच्चे मुझे कह रहे थे सर ने तेज पढ़ाया, लो भाई सर तो और आराम से करा सकते हैं चीज़ें, लेकिन बस वही है कि मुझे मतलब है सिलेक्शन से। फाइनली एक एक चीज़ को ध्यान से पढ़ो, मेरी तरफ से कोई बेटा कंटेंट में कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं होगी, बस मेहनत करिए और पढ़ाई करिए। नेक्स्ट देखते हैं, आप लोगों को एक छोटा सा पॉइंट मैं बता देता हूँ करंट सोर्स और विद्यार्थियों वोल्टेज सोर्स के बारे में। एक करंट सोर्स की कहानी और वोल्टेज सोर्स की कहानी। देखिए हमेशा याद रखिएगा, जब हम आइडल करंट सोर्स की बात करते हैं, आपको ध्यान देना है। चलिए पहले करंट सोर्स को ही देखो, आइडल की कहानी अलग देखो। हमेशा याद रखेंगे करंट सोर्स के साथ में पैरेलल में आंतरिक प्रतिरोध कनेक्ट होता है। ये इंटरनल are आई बेटा क्या है, इंटरनल रेजिस्टेंस, इंटरनल रेजिस्टेंस जिसे हम कहेंगे आंतरिक प्रतिरोध, जिसे हम कहेंगे आंतरिक प्रतिरोध। ठीक है जी, तो यहां पर ये कनेक्ट होता है, हम लोग कहते हैं ये आंतरिक प्रतिरोध। तो हमेशा याद रखेंगे कि करंट सोर्स के साथ में आंतरिक प्रतिरोध कैसे जुड़ा होता है, पैरेलल में। ठीक है, और जब हम कहेंगे आइडल, आइडल करंट सोर्स का मतलब है आदर्श करंट सोर्स, आदर्श करंट सोर्स, तो इसमें देखो एक कंडीशन लिखी जाती है कि आंतरिक आंतरिक प्रतिरोध, आंतरिक प्रतिरोध या फिर इंटरनल रेजिस्टेंस, आंतरिक प्रतिरोध या इंटरनल रेजिस्टेंस इनफाइनाइट। इनफाइनाइट का मतलब होता है अनंत, इनफाइनाइट होता है। याद रखेंगे, आपके पेपर में ये फंस सकता है। जब हम करंट सोर्स की बात करेंगे तो यहाँ पर जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है या इंटरनल जो आंतरिक प्रतिरोध है वो अनंत होता है। ठीक है जी। फिर चलते हैं विद्यार्थियों हम लोग वोल्टेज सोर्स की तरफ। फिर हम लोग चलेंगे वोल्टेज सोर्स की तरफ। तो वोल्टेज सोर्स में वोल्टेज सोर्स में ये लगाया हमने वोल्टेज, तो वोल्टेज सोर्स में इंटरनल जो प्रतिरोध होता है, आंतरिक प्रतिरोध जो होता है, ये क्या है देखिए सीरीज में कनेक्ट होता है। यहाँ याद रखेंगे कि आंतरिक यानी कि internal resistance, internal resistance parallel में जुड़ा होता है, पैरेलल में जुड़ा होता है बेटा ये, ठीक है जी, पैरेलल में जुड़ा होता है। यहाँ पर इंटरनल, ये सब पेपर में फंसने वाली चीजें हैं I T I level पर। Internal resistance, internal resistance series में सीरीज में जुड़ा होता है। यहां दिमाग में रखेंगे इंटरनल रेजिस्टेंस सीरीज में जुड़ा होता है। ये कहां पर जुड़ा होता है? सीरीज में जुड़ा होता है। यहां देखेंगे हम लोग कि आइडल आइडल वोल्टेज सोर्स के लिए, बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन है, आइडल वोल्टेज सोर्स के लिए सोर्स के लिए इंटरनल रेजिस्टेंस इंटरनल रेजिस्टेंस कैसे जुड़ा होता है देखिए सीरीज में, ये तो लिख दिया ना, आइडल वोल्टेज सोर्स के लिए इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो यानी कि शून्य होता है, शून्य होता है, शून्य होता है। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा ये। फिर हम लोग जानते हैं कि वोल्टेज सोर्स से वोल्टेज सोर्स से हम लोग करंट सोर्स की तरफ कैसे जाएंगे और करंट सोर्स से हम लोग वोल्टेज सोर्स की तरफ कैसे जाएंगे। ठीक है, अब देखो स्टूडेंट, इसमें हम लोग सीखते हैं, इस यहां पर देखें हम लोग सीख लेते हैं पहले current source to voltage source.
भाई सोर्स कन्वर्जन ये चीज़ें सीखो, करंट सोर्स से वोल्टेज सोर्स में कैसे कन्वर्जन करते हैं। अभी पहले सवाल कराता हूँ, फिर आपको एक छोटा सा न्यूमेरिकल भी कराऊंगा। पहले आपको कॉन्सेप्ट बता दूं कि भाई क्या चीज़ है ये, क्या बीमारी है। देखो बेटा, वोल्टेज सोर्स में बदलना है, करंट सोर्स दिया गया है, ये आई है, ये यहाँ पर इंटरनल रेजिस्टेंस देखो लगाया गया है। तो देखो आपको करना क्या है, आपको करना है V is equal to I into R I, और इस वोल्टेज को आपने बना देना है ये ये जो भी प्रतिरोध यहाँ पर पैरेलल में है इसे लगा देना है सीरीज में। बस ये छोटा सा काम करना है। फिर देखिए voltage source to current source, voltage source to current source, तो वोल्टेज सोर्स से करंट सोर्स में हम कैसे चेंज करें। तो यहां आपको ध्यान ये देना है कि अगर हम वोल्टेज सोर्स रखें, अगर हम ये वोल्टेज सोर्स रखें, ये दिया है हमें वोल्टेज सोर्स, और इसे हमें बदलना है करंट सोर्स में, तो देखो सिर्फ यहां करना है I is equal to ओम का नियम V upon R I रखा हमने I is equal to V upon R I। अब इसे हमने यहां पर रखना है और जो सीरीज में लगा है इसे यहाँ पर पैरेलल में लगा देना है, जो सीरीज में लगा है इसे यहाँ पर पैरेलल में समांतर में जोड़ देना है। ये हो जाता है सोर्स कन्वर्जन, एक तरह के सोर्स से दूसरे में बदलना। ठीक है, उम्मीद है ये चीज़ समझ पाए होंगे। अब देखो छोटा सा न्यूमेरिकल पर आ जाते हैं और न्यूमेरिकल को देखते हैं कि भाई क्या क्या कहानी ये बनती है। न्यूमेरिकल को देखते हैं हम लोग कि क्या क्या कहानी बनती है। चलिए देखते हैं। ये हो गया करंट सोर्स, ये हो गया हमारा वोल्टेज, फिर करंट सोर्स से वोल्टेज सोर्स में कन्वर्जन। ये जो छोटे छोटे पॉइंट मैं इंपॉर्टेंट में टिक करके चल रहा हूँ इनको छोड़ के मत जाइएगा बस। और मैं ये भी बता दूं कि अपने नोट्स को कैसे मेंटेन करना है, मैंने वो भी एक वीडियो दिया है यूट्यूब पर कि अच्छे नोट्स को कैसे बनाएं, तो प्लीज़ आप उसी तरह से नोट्स को बनाएं, क्योंकि मैं बाकी लोगों से तो उम्मीद नहीं करता कि फॉलो करें ना करें, लेकिन एटलीस्ट जो स्टूडेंट यहाँ पेड कोर्स में आते हैं यदि सिलेक्शन चाहिए तो फिर उसी तरह के उन चीज़ों को सबको आप फॉलो करिए। देखिए जब आपने एक भरोसा करके कोर्स में आए हैं तो बस फिर पीछे पीछे चलते रहिए, एक भरोसा करके पीछे पीछे चलते रहिए, हर एक चीज़ को बड़े अच्छे वे में फिनिश करा के भेजूंगा। बस ना परेशान हो जाइए अपने आप में, ना परेशान करिए, एक अच्छे वे में बस फिनिश करते करते धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़िए, अपने आप से आपकी स्टडी करने में आपको खुद मजा आएगा। तो देखो एक छोटा सा सवाल ले लेते हैं, पांच सवाल हमने लिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स को लेते हैं। आपको दिया गया है यहाँ पर प्लस और माइनस हंड्रेड वोल्ट दे दिया आपको, और यहाँ पर आपको दे दिया है ये सिंपल पाँच ओम। आपको कहा गया है कि इस वोल्टेज सोर्स को आप करंट सोर्स में बदलिए। ये आपको कहा गया है कि convert this voltage source, convert this voltage source into the into the current source, into the current source. बदलिए जी। तो हमने देखिए अभी कहा है कि ज़्यादा कुछ टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, simply I is equal to V upon R लगा दीजिए। V का मतलब हंड्रेड अपॉन फाइव, तो ये हो गया देखिए ट्वेंटी एम्पियर। तो यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ करना है कि ट्वेंटी एम्पियर और जो ये सीरीज में लगा है इसे बस समांतर में लगा दीजिए, कितना, पाँच ओम। तो ये हमारा यहाँ पर उत्तर हमें मिल जाएगा, बस छोटा सा कष्ट करना है। नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट आइए जरा क्वेश्चन नंबर सिक्स में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में चलते हैं। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर सिक्स। आपको यहाँ पर दिया है कि ये पच्चीस वोल्ट है, यहाँ पर ये टू ओम है और यहाँ पर प्लस और माइनस, यहाँ आप लोगों को दिया है ये पचास वोल्ट, यहाँ फिर दो ओम, फिर यहाँ दिया है टू ओम और यहाँ पर आपको दिया है ये पच्चीस वोल्ट अगेन। ठीक है जी, ये कहानी है। तो आपको ये ध्यान देना है, ये समझना है बस कि मैंने आपको पूछा है, मैंने आपको कहा है कि देखिए जी <clears throat> आपको एक छोटा सा काम करना है। मैंने आपको कहा कि यहाँ पर करंट I का मान बताइए, मैंने आपको कहा कि यहाँ पर करंट I का मान बताइए। तो चलिए सवाल को मैं KCL और KVL दोनों से लगवाता हूँ आप लोगों को कि कैसे करंट I का मान हम लोग निकालेंगे। ठीक है जी, अब देखना है आपको ये करना है कि स्टूडेंट पहले चलते हैं KCL पर, पहले चलते हैं KCL से कैसे हल करेंगे। तो देखिए आपको ये सिखाया है कि सबसे पहले नोड पर चलें और इसकी कहानी को फिनिश करें। यहाँ नोड पर वोल्टेज माना, इसमें और यहाँ पर करंट नहीं है तो ये हमने I one माना, ये हमने आई टू माना। जो नहीं दिया जाता उसे किसी भी दिशा में माना जाता है, लेकिन जो निकालना है उसको नहीं बदलेंगे। तो यहाँ I is equal to I one plus I two लगाया। देखिए I की शुरुआत हो गई पच्चीस से, तो पच्चीस minus V one upon two बराबर I one में देखेंगे शुरुआत हो गई we one plus पच्चीस बटे में दो प्लस I to की देखेंगे शुरुआत कहाँ से, we one से, और समाप्ति है प्लस के पचास पर, तो माइनस के पचास बटे में दो। तो यहाँ से एल सी एम दो लेंगे और काट देंगे। क्या करना भाई, एल सी एम यहाँ से हम पूरे से दो लेते और कैंसिल कर देते। तो यहाँ से ये बना पच्चीस minus V one, V one plus पच्चीस प्लस we one minus के पचास। तो देखिए बेटा V one V one V one, ये we one को इधर भेजो, प्लस हो गया तो थ्री we one, ये पच्चीस और ये पच्चीस हो गए समाप्त।
ठीक है जी, ये पच्चीस और पच्चीस समाप्त हो गए आपस में। भाई इधर आता तो माइनस हो जाता, तो ये इधर पचास आएगा, तो ये बना देखो पचास यहाँ, तो V one is equal to पचास बटे तीन वोल्ट हमें यहाँ पर we one मिला। तो विद्यार्थियों हमें यहाँ चलना है कि अगर हम I is equal to देखें तो शुरुआत हुई है पच्चीस से, समाप्ति हुई है माइनस के we one पर, अपॉन में ब्रांच का टोटल रेजिस्टेंस हम लोग रखेंगे देखिए दो, तो पच्चीस माइनस कितना हो जाएगा सोलह दशमलव तीन तीन, ठीक है जी, तो सोलह दशमलव थ्री थ्री अपॉन में टू। तो आप देख लो जरा, पच्चीस में से सोलह जाते तो नौ, तो एट पॉइंट सेवन सेवन मिला हमें ये एट पॉइंट चलो सिक्स सिक्स ये हो गया बटे में दो, तो four point three three ampere हमारा ये उत्तर हो गया। अब देखो जी हमने करना है यही सवाल KVL से। देखो जी ध्यान से, हमें यही सवाल करना था KVL से। तो हमने कहा कि देखिए KVL के लिए भी जो तरीका है, तरीका जो KVL में सीख के आते हैं सेम वैसे ही अपनाना है, लेकिन थोड़ा सा एक लंबा रास्ता हो जाता है KVL से, क्योंकि यहाँ तो हमें सिर्फ एक ही इक्वेशन को हल करना पड़ा, लेकिन KVL में तो हमें विद्यार्थियों दो इक्वेशन को हल करना होगा और करना पड़ेगा। तो देखते हैं, अब इसको यहाँ से देखो, अब हटा देते हैं इसे, भाई I one I to तो यहाँ इस्तेमाल हो गया, तो अब इसे हटा लेते हैं। तो देखिए बेटा आपको क्या करना है, हमने कहा है बहुत साधारण से वे में कि जी देखिए यहाँ हमें आई चाहिए, तो इस तरफ तो हमारे में आई ही घूम रहा है और इस तरफ कुछ करंट नहीं है, तो हमने देखिए ये I one ले लिया है अपनी सुविधा के अनुसार। दोनों लूप में तो कुछ मानना ही होगा ना। और प्लीज़ आप लोगों से मेरा ये निवेदन है कि ये ऑब्जेक्टिव की जो वीडियो है ना, ये प्रैक्टिस करवाने वाले, वो तो मैं बीच बीच में लाता रहूँगा। आज न्यूमेरिकल का मतलब ये नहीं है कि मैंने समाप्त कर दिया, बीच बीच में मैं ये न्यूमेरिकल का सेशन आप लोगों को देता भी रहूँगा, आपके साथ में लाइव जाकर भी मैं डिस्कस करता रहूँगा। लेकिन प्लीज़ आप लोगों से ये कहना चाहूँगा कि प्लीज़ कीप प्रैक्टिसिंग, करिए प्रैक्टिस, उल्टा सीधा जो मर्जी अभी करके देखो, सही भी करोगे, क्योंकि बच्चा पैदा होते ही जन्म लेते ही भागता नहीं है, वो धीरे धीरे से चलता है, गिरता है, उठता है, बैठता है, चलता है, गिरता है, फिर उसके बाद में प्रैक्टिस जब उसे हो जाती है तो फिर वही हुसैन बोल्ट भी बन जाता है। तो वही बहुत जबरदस्त जंपिंग करता है, कूदता है, सब चीजें करने लग जाता है। लेकिन ये सब चीजें संभव हो पाएंगी सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से। तो इसीलिए प्रैक्टिस करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिस दिन आपने इनको प्रैक्टिस करना बंद कर दिया, इलेक्ट्रिकल को आपने छोड़ा, इलेक्ट्रिकल आपको डबल दूरी से, डबल स्पीड से आपसे दूर भागेगा। तो इलेक्ट्रिकल का मतलब ही यही है, या किसी भी कार्य का मतलब यही होता है कि प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और प्रैक्टिस। अपने इक्वेशन बनाओ, सीखो, सही नहीं हो रहा है गलत करो, लेकिन देखो अपने आप से कलम उठाओ, पेन उठाओ, करके देखो।
चलिए जी, यहाँ देखिए प्लस से बाहर चलता है, yes minus twenty five, plus में देखिए two into I two I, यहाँ पर आ जाइए, प्लस में देखिए आई भी नीचे, I one भी नीचे की तरफ, तो I plus I one into बेटा दो, फिर यहाँ माइनस से बाहर तो पचास हो गए देखो प्लस के, ठीक है जी। अब इसी को सॉल्व करना इक्वल टू जीरो, तो देखो माइनस के पच्चीस, पहले इनसे देखो ये कितने बचे यहाँ प्लस के पच्चीस, प्लस दो आई प्लस दो I plus two I one is equal to zero, दो आई दो I four I plus two I one is equal to minus के पच्चीस, इक्वेशन नंबर वन। फिर दूसरे में देखो माइनस से बाहर, प्यारे बच्चों माइनस से बाहर का मतलब होता है प्लस के पच्चीस, फिर देखो two I one two I one plus two into देखो ये I one नीचे आई भी नीचे, तो I one plus में आई माइनस से बाहर तो प्लस के पचास is equal to zero, तो दो I one और दो I one यहाँ से भी आएगा, तो ये हो जाएगा देखिए टू आई प्लस में four I one is equal to पचास और पच्चीस माइनस के पिछहत्तर is equal to ये मिला हमें। तो इसको और इसको हल करना है, है ना, आई तो निकालना ही है ना, सोचो आई तो निकालना ही है, तो फिर I one को कैंसिल कर लेते हैं, इसमें दो का मल्टीप्लाई करो, कितना हो गया देखो चार दूनी आठ आई प्लस दो दूनी चार I is equal to minus के पचास, ये क्वेश्चन नंबर तीन हो गया, ठीक है जी। तो माइनस करिएगा, हमने इसको माइनस किया, ठीक है भाई, इसको माइनस किया भाई, इसका प्लस कर दिया, मतलब घटाने पर बेटा ये कैंसिल हो गया, ठीक है। ये माइनस के मिला हमें six I is equal to ये कितना मिल रहा है हम लोगों को देखिए माइनस के पच्चीस, तो I is equal to पच्चीस बटे छः, ठीक है। पच्चीस बटे छः का मतलब भी कहीं ना कहीं four point three three ampere के लगभग, तो ये भी हमारा सही हो गया, क्लियर ना। तो ये भी हमारा एक छोटा सा सवाल भी हम लोग KCL और KVL दोनों से ही कर सकते हैं। स्टूडेंट अगर अपनी तैयारी को अच्छे से करना है तो फिर से एक बार मैं बता दूं कि अपने नोट्स को आपको बनाना है। जैसे आपकी अपनी ये नोटबुक होती है बेटा, तो अपने नोट्स को बनाने का यही तरीका अपनाना है कि एक तो आपने हेडिंग वगैरह जो भी रखें, हेडिंग्स बड़ी ही प्रॉपर आप रखें और आपको ये क्लियर होना चाहिए कि इसी टॉपिक को हम लोग पढ़ रहे हैं। दूसरी चीज़ आप लोगों को यहाँ पर ध्यान ये देना है कि जब भी आप उस इस पेज को कंप्लीट करेंगे और फाइनल करेंगे तो आप यहाँ पर रख दें नोट्स, आप यहाँ पर रखें नोट्स बेटा, और ये नोट्स अपने दिमाग में रखें कि इन नोट्स में ये चीज़ें आनी चाहिए जो इस पेज में, इस नोट्स में ये आनी चाहिए जो भी इसमें आपने इम्पोर्टेंट स्टडी किया है, इम्पोर्टेंट स्टडी किया है, जो भी आपने इम्पोर्टेंट स्टडी किया है, ये सब चीज़ें आपकी यहाँ नोट्स में होनी चाहिए। चाहे वो फॉर्मूला पढ़ा है, कोई सूत्र पढ़ा है, कोई तरीका आपने सीखा है, ये चीज़ें आपको बस यहाँ पर फिट कर देना है, यहाँ पर लिख देना है। ये चीज़ अपने दिमाग में सेट रखिएगा। अगर आपने इस वे में पढ़ते हैं तो जब आप एग्जाम के समय पर बहुत जल्दी से रिवाइज करना भी चाहेंगे तो उस समय भी आपकी बहुत हेल्प हो जाएगी और आप बहुत ही कम समय में बहुत अच्छे से कंटेंट को रिवाइज करके एग्जाम में जा सकते हो। तो इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि अच्छी तैयारी के लिए अच्छे नोट्स भी आवश्यक रहते हैं और अभी समय है आपके पास में अच्छे नोट्स बनाने का। तो चलिए इस छोटे से सेशन में इतना ही। Thank you very much and all the very best.